नमस्कार, आपको बता दें कि Apache 160 के लॉन्च होने के बाद कंफ्यूजन है कि 160 में हमें अब कौन सी बाइक लेनी चाहिए। इसके फीचर आपको दमदार देखने को मिल रही है। वहीं बात करेंगे पल्सर की एन एस के बारे में। यहाँ पर आपको एग्रेसिव लुक की हेडलाइट देखने को मिलती है। बीच में आपको बजाज के लोगो देखने को मिलेगा, टीवीएस के आप यहाँ पर देख रहे हैं। लेकिन आपको हेलोजन वाले हेडलाइट इसमें ऑफर की जाती है, लेकिन अपाची में आपको मिल जाती है फुल एलईडी लाइट और साथ ही आपको मिल रहे हैं एलईडी डीआरएल। यहाँ पल्सर की हम बात करें दोस्तों, बल्ब वाले आपको इंडिकेटर यहाँ पर ऑफर की जाती है। यहाँ पर भी आपको बल्ब वाले इंडिकेटर, लेकिन आपको डीआरएल दोस्तों हेलोजन में ही दी जा रही है। यहाँ पर रोबोटिक शेप की आपको हेडलाइट पल्सर की देखने को मिलती है। अपाची में आपको स्लीपर क्लच ऑफर की जाती है दोस्तों शानदार परफॉर्मेंस के लिए। यहाँ पल्सर के एनएस में आपको पीछे देखने को मिल जाती है बल्ब वाली टेल लाइट। अपाची में आपको दोस्तों मिलते हैं यहाँ पर फुल एलईडी रिफ्लेक्टर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। साथ ही आपको मिल जाते हैं बल्ब वाले ही इंडिकेटर दोनों ही बाइक में। ग्रैब हैंडल की बात करें दोस्तों, आपको दोनों ही गाड़ी में स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल यहाँ पर देखने को मिलती है। पल्सर के एनएस में आपको शानदार एनालॉग के साथ डिजिटल का कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको एनालॉग मिलती है, आरपीएम Meter, फ्यूल की इंडिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्पीड के साथ आपको सारी जानकारी इस वाली कंसोल पर देखने को मिलती है। बजाज का लोगो आपको देखने को मिलता है ब्लिंक करते हुए साथ, और आपको और सभी इंडिकेटर यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एफआई के इंडिकेशन, न्यूट्रल के इंडिकेशन सब यहीं पर माउंट किए गए हैं। अपाची की बात करेंगे, फुल आपको digital Meter ऑफर की जा रही है। इसके टॉप मॉडल में आपको ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी भी देखने को मिल रही है। Side stand engine cut off आपको देखने को मिलेगी। एक्स्ट्रा फीचर आपको पल्सर से देखने को मिला है दोस्तों ये वाली मोड। तीन मोड आपको राइडिंग के लिए देखने को मिलती है, जिसमें आप स्पेशल पावर यूज कर पाएंगे। फ्यूल का इंडिकेशन है, क्लॉक की जानकारी है, ट्रिप की जानकारी आप यहाँ पर ले पाएंगे। साथ ही आपको मिल जाते हैं सभी इंडिकेशन की अपडेट। यहाँ पल्सर के एनएस में आपको स्प्लिट सीट ऑफर की जाती है, लेकिन आपको अपाची में सिंगल सीट का ही ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आपको थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर ज्यादा मिलने वाली है। और गाड़ी के साइड प्रोफाइल की दोस्तों हम बात करेंगे, किक आपको नहीं यहाँ पर देखने को मिल रहा है, लेकिन दोस्तों वहीं आपको पल्सर में किक यहाँ पर देखने को मिल जा रही है। गाड़ी के साइलेंसर की हम बात करेंगे, पल्सर में जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, कोई भी आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी एग्जॉस्ट नोट। यहाँ पर दोस्तों पल्सर वाली यहाँ से शुरू होकर यहीं पर खत्म हो जा रही है। वहीं अपाची की हम बात करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाती है क्रोम की डिजाइनिंग के साथ साइलेंसर। यहाँ पर आपको थ्री में पल्सर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको मिलता है टीवीएस का लोगो। 160 में आपको दोस्तों ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है। यहाँ पर भी आपको मिनिमल ग्राफिक्स यूज किए गए हैं। यहाँ पर गाड़ी आपको दोस्तों डुअल टोन कलर में देखने को मिल जाती है। व्हाइट की भी आपको यहाँ पर कलरिंग देखने को मिल रही है। यहाँ पल्सर के एनएस में आपको सामने मिल जाते हैं नब्बे नब्बे सत्तर के ट्यूबलेस टायर, पीछे आपको मिल जाते हैं एक सौ बीस अस्सी सत्रह के। इसमें आपको डुअल डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिलता है सामने और पीछे की तरफ। अपाची की हम बात करें, यहाँ पर मैं आपको मिलता है दोस्तों सामने नब्बे नब्बे सत्तर के ट्यूबलेस टायर, पीछे आपको मिलेंगे एक सौ बीस सत्तर सत्रह के, वो भी ट्यूबलेस वाले। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है, पीछे में दोस्तों आपको डिस्क और ट्रम्प दोनों का ही आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। सामने पल्सर में आपको देखने को मिलती है telescopic with anti friction bush वाले सस्पेंशन और पीछे आपको मिलते हैं दोस्तों नाइट्रॉक्स मोनो सस्पेंशन। वहीं अपाची की हम बात करेंगे, सामने आपको मिलते हैं टेलीस्कोपिक फॉक, पीछे आपको मिलते हैं ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। या पल्सर की व्हील बेस आपको मिल जाती है तेरह सौ बहत्तर मिलीमीटर की। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है वन सेवेंटी सिक्स एम एम की। वेट की हम बात करेंगे वन फिफ्टी किलोग्राम इसकी वेट है। साथ ही फ्यूल टैंक आपको मिल जाती है बारह लीटर की। अपाची की हम बात करेंगे व्हील बेस आपको मिलती है तेरह सौ एमएम की, इसकी आपको मिलती है ग्राउंड क्लियरेंस वन एटी एमएम की। वेट है करीबन one thirty eight kilogram, fuel tank आपको मिल जाती है बारह लीटर की। इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता है वन सिक्सटी सीसी का bs6 इंजन, जो कि आपको पावर यहाँ पर देती है सत्रह पीएस की। टॉर्क जनरेट करती है फोर्टीन पॉइंट सिक्स न्यूटन मीटर के, चालीस के पार आपको दोस्तों Mileage कही जाती है, बदला हो सकते हैं। वहीं अपाचे की दोस्तों हम बात करेंगे one fifty nine point seven CC का आपको इंजन यहाँ पर देखने को मिलता है। सोलह पॉइंट चार पीएस की आपका पावर यहाँ पर कही जाती है, टॉर्क यहाँ पर जनरेट करती है तेरह पॉइंट पचासी न्यूटन मीटर की। पैंतालीस के पार आपको Mileage कही जाती है, मेहनत बदला हो सकते हैं गाड़ी चलाने के ऊपर। ये गाड़ी अवेलेबल है सिंगल चैनल एबीएस में, एक ही वेरिएंट आपको देखने को मिलती है, जिसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख तेईस हजार। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख उनचास हजार रुपए से लेकर एक लाख तिरपन हजार रुपए के अंदर ही। वहीं Apache 160 की हम बात करेंगे, तीन वेरिएंट आपको ऑफर की जाती है। पहली है ड्रम ब्रेक वाली मॉडल, जिसमें आपको सामने डिस्क ब्रेक, पीछे आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगी। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख सत्रह हजार। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी एक लाख सैंतीस हजार रुपए से लेकर एक लाख चालीस हजार रुपए के अंदर ही। इसकी दूसरी वेरिएंट है डिस्क ब्रेक, जिसमें आपको सामने और पीछे डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। एक शोरूम कीमत है एक लाख इक्कीस हजार। ऑन रोड कीमत आपको एक लाख चौवालीस के अंदर आपको देखने को मिलेगी। इसकी सबसे टॉप मॉडल है ब्लूटूथ वाली एडिशन, जिसे हम जानेंगे स्मार्ट कनेक्ट के नाम से। इसकी एक शोरूम कीमत है एक लाख चौबीस हजार। ऑन रोड कीमत आपको एक लाख सैंतालीस हजार रुपए के अंदर आपको देखने को मिलेगी। ये थी वन सिक्सटी सीसी में आने वाली दो बेहतरीन गाड़ी की कंपैरिजन। तो आप अपने पसंद से यहाँ पर गाड़ी को ले सकते हैं। दोनों ही गाड़ी दोस्तों अपनी जगह पे बहुत ही बेहतरीन है। तो ये था मेरा ओपिनियन, आप अपनी राय को कमेंट करिएगा। ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए सभी गाड़ी के बारे में सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। Thanks for watching, stay tune with Pawan.